वैसे ये वाली सीरीज़ मुझे रंगबाज फिर से, जिसे जी फाइव पर रिलीज़ किया गया था, उसकी याद दिला देती है, क्योंकि इस सीरीज़ के अंदर भी एक लड़का जो मासूम है, इनोसेंट है, जो अपने देश की सेवा करना चाहता है, उसे कुछ कारणों से क्रिमिनल के इस आ, कह सकते हैं कि अपराध की दुनिया में कदम रखना पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Raktanchal वेब सीरीज़ के बारे में, जिसे MX Player पर रिलीज़ किया गया है। इसे डायरेक्ट किया है Nikitin Dheer ने। इसके अंदर कास्ट है Nikitin Dheer as a Waseem Khan, Kranti Prakash Jha as Vijay Singh, Vikram Kochhar as a Sanki, Pramod Pathak as a Tripurari और बाकी अन्य कलाकार। कहानी की बात करते हैं। वैसे ये सीरीज़ जो है वो रियल इवेंट के ऊपर आधारित है, तो मैं यही सलाह दूंगा कि आप इसको एज ए रियल लाइफ में जैसे जो क्रिमिनल होते हैं या फिर वो उनके क्या रीज़न होते हैं, उनके बैकग्राउंड को देखकर बनाई गई है, तो उसको उसी तरह से इसे देखें, ना कि कोई ऐसे मसाले के तौर पे कि इसमें बहुत अलग ही चीज़ें दिखने को मिलेंगी, क्योंकि रियल लाइफ और रियल लाइफ बहुत अलग होती है। एक लड़का Vijay Singh अपने पिता के कहने पर आईएएस ऑफिसर बनना चाहता है, देश की सेवा करना चाहता है, लेकिन Waseem Khan के कुछ आदमियों द्वारा उसके पिता की हत्या कर देने के कारण Vijay Singh अपराध की दुनिया में आ जाता है अपने पिता का बदला लेने के लिए। तो Vijay Singh और उसके चाचा मिलके जिसने उसके पिता की हत्या की थी, उसको उस इंसान को मारने के बाद Vijay Singh जेल में चला जाता है। ये कहानी Uttar Pradesh के Purvanchal की है, जहां पर Waseem Khan का बहुत ज़्यादा दबदबा है। एक कत्ल करने के बाद, जेल में जाने के बाद इसकी मुलाकात अपने ही एक किसी साथी से होती है, जो आगे चल के इसकी इस वेब सीरीज़ में जो इसका बहुत गहरा दोस्त बनने वाला है, या फिर कहेंगे कि इसका बहुत गहरा साथी बनने वाला जो इसकी मदद करता है, तो वो उसे सलाह देता है कि अब कोई बाहर अगर तुझे निकाल सकता है तो वो एक ही तरीका है, किसी पॉलिटिकल पार्टी का समर्थन। तो वो ऐसा ही करता है, किसी पॉलिटिकल पार्टी का समर्थन में आ जाता है। और उधर Waseem Khan को भी एक समर्थन प्राप्त होता है जो फिलहाल सत्ता में है पार्टी। Vijay Singh धीरे धीरे Waseem Khan को चुनौतियां देना शुरू करता है। सबसे पहले वो Purvanchal के ठेकों पर Waseem Khan के जो कब्जा होता था उनको अपने कब्जे में लेता है और फिर वो कोयले के धंधे पर Waseem Khan को फिर ललकारता है। अब Waseem Khan को लगता है कि उसका दबदबा कम हो रहा है, उसका खौफ कम हो रहा है, तो Waseem Khan अब Vijay Singh को मारने के लिए उतावला होता है। तो Vijay Singh को मारने के लिए वो खुद तो नहीं जा पाता क्योंकि पॉलिटिकल प्रेशर होता है कि अब ऐसी कोई हरकत नहीं करनी है तुझे, तो वो अपने किसी खास इंसान को भेजता है, उसका नाम होता है सनकी। सनकी इस वेब सीरीज़ में एक ऐसा करैक्टर है जो आपके चेहरे पे स्माइल ला सकते हैं, यानी इतना ज़बरदस्त उसकी एक्टिंग, इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ आप देखकर मज़ा आ जाएगा। एक बार जैसी ही उसकी एंट्री होगी तब आप उम्मीद करोगे बस बार बार इसी की एंट्री हो और इसकी ये वाली दमदार एक्टिंग आपको बार बार देखने को मिले। और इस सीरीज़ में आपको देखने को मिला कि कैसे लोग धर्म के नाम पर लोगों को एक दूसरे को लड़ाते हैं। और ऐसा नहीं है कि इसमें मुस्लिम को गलत दिखाया गया है, साथ ही साथ हिंदू को भी इसमें गलत दिखाया गया है। मतलब ऐसे नहीं कि हिंदू मुस्लिम इसमें जो लोग धर्म के नाम पर लोगों को भिड़ाते हैं वो दोनों पक्षों में ही होते हैं, तो उनको इसमें दिखाने की कोशिश की गई है कि हर पक्ष में ही दोनों टाइप के लोग होते हैं जो धर्म को अपनी शील्ड की तरह यूज़ करते हैं और फिर लोगों को लोगों के बीच में दरार पैदा करने के लिए फिर वो धर्म को बीच में लेकर आते हैं। इसकी कहानी मुझे राजस्थान के आनंदपाल की तरह ही लगती है। वो भी एक आईएएस ऑफिसर बनना चाहते थे, लेकिन पॉलिटिकल झांसे में आने के कारण उन्हें अपराध की दुनिया में कदम रखना पड़ता है। एक्टिंग की बात करें तो सिर्फ सिर्फ एक ही करैक्टर का मुझे सबसे ज़्यादा दमदार परफॉर्मेंस लगी, वो है सनकी नाम के इस करैक्टर की।
और बाकी अन्य कलाकारों ने भी काम अच्छा किया है, लेकिन जहाँ पर आप सनकी को देखोगे कंपैरिजन में आ जाओगे कि यार इस बंदे की एक्टिंग ज़बरदस्त है। और कुल इसमें नौ एपिसोड है और सीरियसली नौ एपिसोड को आप घटाकर पाँच से छः एपिसोड में भी इसको ख़त्म कर सकते थे। और कहीं पर भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये एपिसोड कम है, बट इनफ थे पाँच से छः एपिसोड ही, क्योंकि इसमें लगता है कि कहानी को ज़्यादा बढ़ाया गया है, कुछ चीज़ों की जो इंपॉर्टेंट ही नहीं है उसको धक्के से इस सीरीज़ में घुसेड़ा गया है। और ऐसा नहीं है कि आप सोचो कि मैं इसकी बुराई कर रहा हूँ, ये जब आप खुद देखोगे तो आपको खुद फील होगा कि यार इस कहानी को थोड़ा और छोटा किया जा सकता था। इसे रियल इवेंट पे बनाया गया है तो इसमें कुछ ज़्यादा मसाला नहीं डाला गया, जो मुझे इसकी सबसे अच्छी बात लगी, और इसे बहुत हद तक रियलिस्टिक रखा गया है। इसकी शुरुआती कुछ पहले एपिसोड में कोई इतना कुछ दिखा दिया जाता है कि हजम करने में प्रॉब्लम होती है। जो इसमें कुछ करेक्टर हैं उनके जुड़ने के लिए या फिर कहेंगे करेक्टर डेवलपमेंट के लिए उनकी कुछ कहानी भी हमें दिखाई जाती है फ्लैशबैक में, लेकिन मैं उनसे इतना कनेक्ट नहीं हो पाया। अब इसके लास्ट एपिसोड की बात करते हैं। देखो, मैं इसके स्टार्टिंग से मान के चल रहा था कि इन सब का अंजाम क्या होने वाला है कि लास्ट में Vijay Singh को मरना ही है, लेकिन जो लास्ट में दिखाया गया वैसे मरना और जो मैंने सोचा था वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। मतलब लास्ट वाला कुछ आपको सेटिस्फाई नहीं करता है कि इस तरीके से किसी की डेथ दिखाना, मतलब कोई अपमानजनक नहीं, जैसा उसमें दिखाया गया वो इतना अच्छे से आपको सेटिस्फाई नहीं कर पाता, या फिर कुछ सवाल भी वहाँ पर उत्पन्न हो जाते हैं। इन सब कमियों के होते हुए भी आप इस सीरीज़ को देख सकते हैं। मेरी तरफ से इसे मैं देना चाहूँगा six out of ten star. बाकी अगर किसी ने इस सीरीज़ को देख लिया है तो प्लीज़ कमेंट में अपने विचार लिख सकते हैं। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद।